अकोला शहर सहित जिले में कोरोना वायरस के संक्रमण ने पिछले कुछ दिनों में गति पकड़ी है। एक्टिव पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा 500 से अधिक हो गया है। नए नए इलाकों से पॉजिटिव मरीज निकल रहे हैं, जिसने जिला प्रशासन को सख्ते में डाल दिया है। रविवार 9 अगस्त की सुबह 30 पॉजिटिव मरीज निकले हैं, जिसमें 8 महिला और 22 पुरुष मरीजों का समावेश है, जिसमें मूर्तिजापुर के साथ दालंबी के 6, केलकर हॉस्पिटल के 5, खाम्बोरा के 3, खड़की के 2, विट्ठल नगर के 2 मरीज है, जबकि अन्य मरीज अकोट, शिवाजी प्लॉट, रामदास पेठ, नीमकरदा, कैलाश टेकली के है। शनिवार की रात उपचार के दौरान 75 वर्षीय महिला की मौत हो गई। यह महिला मूर्तिजापुर के तेलीपुरा निवासी थी, जिसे 6 अगस्त को दाखिल किया गया था। शनिवार की रात प्राप्त रैपिड एंटीजन टेस्ट में 9 मरीजों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, जिसका समावेश रविवार की पॉजिटिव रिपोर्ट संख्या में और एक्टीव पाॅजीटीव्ह संख्या में किया गया है। इसी के साथ अभी तक प्राप्त पॉजिटिव रिपोर्ट की संख्या 3011 हो गई है। मरने वालों की संख्या 116 है, जबकि अभी तक 2374 मरीजों को डिस्चार्ज किया जा चुका है। एक्टीव पाॅजीटीव्ह मरीजों की संख्या 521 हो गई है। इस प्रकार की जानकारी सरकारी वैद्यकीय महाविद्यालय द्वारा दी गई है।